दिल्ली Azadpur चौक के पास रिक्शा वालों का अंधेर गर्दी मनमानी बीच सड़क पर रिक्शा खड़ा किया जाता है। लाल बत्ती होने के बावजूद भी बीच सड़क पर रिक्शा मौत के रिक्शे की तरह दौड़ते रहते हैं।
जिम्मेदार सिर्फ प्रशासन है। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस लगातार उगाही के बाद कोई लगाम नहीं लगाती। रिक्शा रिंग रोड पर चलाई जाती है, जबकि रिक्शे को कॉलोनी में चलाना था। ये सब पुलिस प्रशासन की मिलीभगत से हो रहा है। बीच सड़क पर रिक्शा लगाने के कारण आए दिन घटनाएं होती रहती हैं, एक्सीडेंट होता है। इसका जिम्मेदार कौन है? प्रशासन, पुलिस, ट्रैफिक पुलिस आंख मूंद कर सो रही है। आदर्श नगर थाने के बिल्कुल सामने हजारों की तादाद में बीच सड़क पर खड़ा रहता है। चारों तरफ नजर मारो, सुबह से शाम तक रिक्शा रिक्शा नजर आते हैं, कोई रुकने का नाम नहीं लेता। बीच सड़क पर रहने के कारण जनता को आए दिन परेशानी, आए दिन एक्सीडेंट होते रहते हैं। लेकिन पुलिस प्रशासन इसको हटाने में नाकाम, क्योंकि दिल्ली ट्रैफिक पुलिस को इससे हर रिक्शे को 500 से लेकर हजार तक हर महीना दिया जाता है। तो फिर पुलिस प्रशासन क्यों करेगी कार्यवाही? अगर कभी कोई प्रशासन इस रास्ते से गुजरता है तो दिखावे के लिए हटा दिया जाता है, लेकिन रिक्शा वाले को बीच सड़क से हटाने का हिम्मत नहीं जुटा था, क्योंकि पैसे में जितना दम है, पैसा लेकर कैसे हटा सकता है। कोई भी आदमी कभी भी आकर Azadpur लाल बत्ती चौक के चारों तरफ देख सकता है। कितना भरमार रिक्शा लगा रहता है, जो रिक्शा रिंग रोड पर चलता है, जिसको रिंग रोड और जीटी करनाल रोड पर चलने की कुल परमिशन ही नहीं। रिक्शे को सिर्फ कॉलोनी में चलाया जाना चाहिए, जिसके कारण रोजाना एक्सीडेंट होता रहता है। इसके लिए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस को अपनी जिम्मेदारी निभाकर बीच सड़क से रिक्शे को हटाना चाहिए और रिंग रोड और जीटी करनाल रोड पर रिक्शा चलाने से रोकना दिल्ली ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदारी है, जिससे एक्सीडेंट में कमी आएगी और आने वाली जनता को परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। रिक्शा वाले आंख मूंद कर रिक्शा चलाते हैं, लाल बत्ती हरी बत्ती रिक्शा दनादन चला जाता है।